Good morning friends and my students, myself Abhishek Kumar, lecturer in electrical engineering. Students, आज हम लोग Internet of Things के सब्जेक्ट में कुछ ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो स्टूडेंट्स, आ जाते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे Internet of Things के सब्जेक्ट में, और यहाँ हम लोग एक एक करके, अ, बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे और उनका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे, उनका, उन्हें आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो स्टूडेंट्स, हम लोग, अ, आ जाते हैं क्वेश्चंस में। फर्स्ट क्वेश्चन है, अगर इस टाइप का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, स्टूडेंट सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि जब भी ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमें टैकल करना है तो सबसे पहले क्वेश्चन को बहुत ध्यान से हमें पढ़ना होगा। कई बार क्वेश्चन में कुछ कुछ चीज़ें हिडन रहती हैं, जैसे कहाँ not use किया हुआ है, कहाँ डोंट यूज किया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन को बहुत केयरफुली आपको पढ़ने की आदत बनानी है, आदत डेवलप करनी है। उसके बाद सॉल्यूशंस को एक एक करके सारे सॉल्यूशंस को देखना है और फिर फाइंड आउट करना है जो सबसे मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर आपको लगता हो वही आंसर आपको देना है। तो हमेशा ध्यान में रखना है कि क्वेश्चन को बहुत शांत दिमाग से बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना है, क्वेश्चन में कुछ चीज़ें हिडन है उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। क्वेश्चन का मतलब जब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा ना, तो आपके लिए आंसर ऑब्जेक्टिव, अ, उन चारों और पांचों चॉइस में से अप्रोप्रिएट चॉइस निकालना बहुत आसान होगा। और भी कुछ चीज़ें होती है स्टूडेंट्स, होता क्या है कि कभी-कभी, अ, आपको लगता है कि एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो रहे हैं, उसमें बहुत केयरफुली जाना रहता है। कभी-कभी क्या होता है कि स्टूडेंट्स को दिखता है, अ, एक, अ, ऊपर ऊपर ओवरव्यू देखने पे ही लगता है ना कि ये आंसर सही होगा, लेकिन वैसे में हड़बड़ा के आपको आंसर मार्क नहीं करना चाहिए। आपको लगता है कि ये ऑप्शन सही है, एक ऊपरी निगाह से देख, सरसरी निगाह से देखने से अगर आपको लगता है कि एक ये ऑप्शन सही है, फिर भी सारे ऑप्शंस पे एक बार गौर जरूर कर लेना चाहिए। इससे क्या होगा, आपके सही, अ, अ, ऑप्शन को मार्क करने की संभावना बढ़ जाएगी। तो स्टूडेंट्स, आ जाते हैं हम लोग पहले ऑब्जेक्टिव में। पहला ऑब्जेक्टिव में क्या है, क्वेश्चन नंबर वन में, in internet of things IoT connection between the things cannot be established through. तो स्टूडेंट्स, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि आपको ध्यान से क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ना है और समझने की कोशिश करना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, और क्वेश्चन में हिडन जो चीजें हैं उन पर खासकर ध्यान देना है। और जो हिडन चीजें होती है ना, अ, स्टूडेंट्स को गुमराह करने के लिए जो क्वेश्चंस में जानबूझ के जो चीजें दी जाती है, उसमें खासकर होता है कि नॉट दिया हुआ रहेगा, डोंट दिया हुआ रहेगा, कैनट दिया, कैंट दिया हुआ रहेगा, कैनॉट दिया हुआ रहेगा, उस पर खास करके फोकस करना है। तो यहाँ क्या है, in internet of things connection between the things cannot be established through. ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ कैनॉट मेंशन है, यानी Internet of Things में थिंग्स के बीच में कनेक्शन हम स्टैब्लिश नहीं कर सकते हैं किस चीज से, कैनॉट भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, अब हम लोग आएंगे अगर ऑप्शंस में तो वाईफाई है, डेफिनेटली वाईफाई से हम लोग कनेक्शन स्टैब्लिश कर सकते हैं। यहाँ कनेक्शन नहीं स्टैब्लिश किससे किया जा सकता है वो पूछा जा रहा है, यानी ये आंसर हमारा सही नहीं है।
जिगबी, जिगबी से भी कनेक्शन हम लोग एस्टैब्लिश कर लेते हैं Internet of Things में थिंग्स के बीच में, यानी ये आंसर भी हमारा सही नहीं है। ब्लूटूथ, ब्लूटूथ से हम लोग कनेक्शन एस्टैब्लिश कर लेते हैं अलग अलग थिंग्स के बीच में, यानी ये आंसर भी हमारा सही नहीं है। यहाँ पूछा जा रहा है कि किससे हम एस्टैब्लिश नहीं कर सकते हैं थिंग्स के बीच में कनेक्शन। इथरनेट से भी हम कनेक्शन एस्टैब्लिश करते हैं अलग अलग थिंग्स के बीच में, अलग अलग कंप्यूटर्स के बीच में, तो डेफिनेटली इन सारे ऑप्शंस से हम कनेक्शन एस्टैब्लिश कर, कर सकते हैं Internet of Things में, थिंग्स के बीच में कनेक्शन एस्टैब्लिश कर सकते हैं। पूछा जा रहा है कि जिनसे नहीं एस्टैब्लिश कर सकते हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ these. तो इस तरह से स्टूडेंट्स क्वेश्चन को टैकल करना है बहुत केयरफुली। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ना है और क्वेश्चन पढ़ने के बाद जब क्वेश्चन का मतलब समझ में आ जाए, उसमें जो हिडन चीजें हैं, खासकर जो निगेटिव चीजें रहती है, जैसे not, don't, cannot, cantt, ये सारी चीजों पे खासकर हमें ध्यान रखना रहता है। और एक बार जब क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ जाए तब हमें ऑप्शंस पे एक एक ऑप्शन को जाके देखना होता है। हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि कभी-कभी देखने से लगता है ना कि ये आंसर सही है, तो जल्दी में हड़बड़ी में उस, उस ऑप्शन को मार्क नहीं कर देना चाहिए, बल्कि सारे ऑप्शंस को एक बार जरूर, सारे ऑप्शन पे, ऑप्शंस पे एक बार गौर जरूर कर लेना चाहिए। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हम लोग अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले में। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, an output transducer can also be termed as. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको लेक्चर्स में, अपने लेक्चर्स में बता रखा है कि ट्रांसड्यूसर हम लोग किसको कहते हैं। तो ट्रांसड्यूसर वैसे सारे डिवाइस हैं जो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। ट्रांसड्यूसर्स में मैंने आपको बताया था कि ट्रांसड्यूसर्स के अंदर ही दो पार्ट होते हैं, एक सेंसिंग एलिमेंट और एक ट्रांसड्यूसिंग एलिमेंट। होता क्या है कि ट्रांसड्यूसर्स में हम लोग इनपुट ट्रांसड्यूसर्स उन ट्रांसड्यूसर्स को बोलते हैं जो किसी अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करें। वहीं आउटपुट ट्रांसड्यूसर्स हम लोग कहते हैं वो सारे ट्रांसड्यूसर्स जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसी और फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर सकें। तो हम लोगों ने देखा था कि जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि आउटपुट ट्रांसड्यूसर जो है और आउटपुट ट्रांसड्यूसर का क्या डेफिनेशन है। आउटपुट ट्रांसड्यूसर वो ट्रांसड्यूसर है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर सके। और मैंने आपको ये भी बताया था कि आउटपुट ट्रांसड्यूसर्स को हम लोग एक्चुएटर्स भी कहते हैं। फिर भी आपको एक एक करके सारे सेंस, आ, सारे ऑप्शंस पे भी गौर करना होगा। आपको लग रहा है कि एक्चुएटर सही है, लेकिन फिर भी एक बार आप सबको देख लें तो डेफिनेटली सेंसर तो नहीं होगा इसका आंसर, एक्चुएटर है क्योंकि आउटपुट ट्रांसड्यूसर जो है ना उसको हम लोग एक्चुएटर भी बोलते हैं, और डेफिनेटली कंट्रोलर नहीं होगा, इंटीग्रेटर नहीं होगा, और ये सारे चीजें नहीं है तो ऑल ऑफ the नहीं होगा, यानी इसका सही आंसर है एक्चुएटर। इसी तरह जब हम लोग आगे बढ़े फर्दर और हम लोग आगे बढ़े तो हम लोग देख सकते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन में, थोड़ा जूम करें तो आपको अच्छे से दिखेगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन में क्या है, in the terminology of IoT a speaker is a. तो मैंने आपको बताया था स्टूडेंट्स की हर एक सब्जेक्ट की अपनी टर्मिनोलॉजी होती है, Internet of Things की भी अपनी टर्मिनोलॉजी है, और Internet of Things की टर्मिनोलॉजी के हिसाब से स्पीकर क्या है, स्पीकर क्या हो सकता है? तो ऑप्शंस में अगर हम लोग गौर करें, स्पीकर जिससे हम लोग साउंड को प्ले करते हैं, हमारे साउंड बॉक्स के अंदर जो स्पीकर होता है, रेडियो के अंदर जो स्पीकर होता है, वही स्पीकर की बात की जा रही है। तो डेफिनेटली मैंने आपको स्टूडेंट्स आपको मैंने डेफिनेशन बताया था ट्रांसड्यूसर्स का। ट्रांसड्यूसर्स के डेफिनेशन में था कि ट्रांसड्यूसर वो डिवाइस है जो किसी फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर सके। तो स्पीकर से डेफिनेटली हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स स्पीकर को हम लोग देते हैं और इलेक्ट्रिक उन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के बेसिस पे वो स्पीकर उन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को, इलेक्ट्रिकल पल्सेस को साउंड सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है। यानी डेफिनेटली हमारा स्पीकर ट्रांसड्यूसर की तरह वर्क करता है। तो यहाँ पे फिर भी आपको स्टूडेंट्स ये हैबिट डेवलप करना है कि आपको जो आंसर सही लगता हो उसके बावजूद भी एक बार बाकी सारे आंसर्स को भी पढ़ लेना चाहिए। ये हमेशा से ये हैबिट आपको अपने आप में डेवलप करना है। तो स्टूडेंट्स एक एक करके आ, सारे ऑप्शंस को हम लोग देख लेते हैं। तो in terminology of internet of things speaker is a, तो स्पीकर जो है डेफिनेटली सेंसर नहीं होगा, स्पीकर डेफिनेटली एक्चुएटर नहीं होगा, स्पीकर डेफिनेटली कंट्रोलर नहीं होगा। और मैंने आपको बताया कि ट्रांसड्यूसर्स के डेफिनेशन में मैंने आपको बताया कि ट्रांसड्यूसर्स वो डिवाइस हैं जो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें। और डेफिनेटली स्पीकर को हम लोग इलेक्ट्रिकल सिग्नल, इलेक्ट्रिकल पल्स देते हैं जो उसे, और स्पीकर उस इलेक्ट्रिकल पल्स को कन्वर्ट कर देता है साउंड में, साउंड वेव में। तो डेफिनेटली हमारा ऑप्शन हो जाएगा ट्रांसड्यूसर, ट्रांसड्यूसर क्योंकि स्पीकर हमारा ट्रांसड्यूसर की तरह बिहेव करता है। तो इस तरह से हम लोग सही आंसर पे आ जाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ट्रांसड्यूसर। इस तरह से हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है students, Windows PowerShell can be used to. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको क्लास में भी पढ़ाया था, तो मैंने आपको बताया था कि पावर शेल जो है ना, विंडोज पावर शेल को हम लोग इंस्टॉल करते हैं खासकर पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अपनी सहूलियत को बढ़ाने के लिए और पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की उपयोगिता को बढ़ाने के लिए। तो विंडोज पावर शेल में क्या है, क्वेश्चन हमारा क्या है, question number four, Windows PowerShell can be used to. तो विंडोज पावर शेल को हम यूज कर सकते हैं। अब इसमें क्या है, एक एक करके अगर हम लोग ऑप्शंस पे गौर करें तो पहला ऑप्शन है detect the Python installation confirmation information. तो डेफिनेटली हम लोग पावर शेल से पाइथन जो हमारा इंस्टॉल हुआ है ना, उसके कंफर्मेशन को लेने के लिए भी हम इसको यूज करते हैं, यानी ये ऑप्शन सही है। फिर भी मैंने आपको स्टूडेंट स्टूडेंट्स मैंने आपको बता रखा है कि एक ऑप्शन आपको सही लगे फिर भी आप बाकी सारे ऑप्शंस पे भी गौर जरूर करें। कभी-कभी क्या होता है कि आपका लास्ट ऑप्शन दिया रहता है more than one option is correct, हो सकता है इससे ज़्यादा ऑप्शन सही हो, आपने हड़बड़ी में इसको टिक कर दिया लेकिन आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है इसके अलावा कोई और ऑप्शन भी सही हो और तब आपको आंसर मार्क करना होगा। जब एक से ज़्यादा है तो more than one option is correct आपको मार्क करना होगा। तो यहाँ ये सही लग रहा है। दूसरा क्या है, इंस्टॉल पाइथन। तो पाइथन को इंस्टॉल करने में पावर शेल का कोई रोल नहीं है। उसके बाद क्या है, get the version detail of Python. Definitely हम लोग करते हैं, पाइथन का वर्जन डिटेल हमको वहाँ मिल जाता है विंडोज पावर शेल में, कमांड देते हैं हम लोग। तो उसका क्या है, अपडेट पाइथन इंस्टॉलेशन पैकेज, ये तो नहीं होगा। तो डेफिनेटली ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही हो रहा है, तो हम आ जाएंगे more than one option is correct. तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन का आंसर होगा more than one option is correct. तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट में हम लोग आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, इसमें क्या है, the command in Windows PowerShell P S C colon slash users Ajay Python minus minus version will. तो होता क्या है ना, ये जो कमांड है, तो स्टूडेंट्स मैंने आपको क्लास में जब पाइथन के बारे में आपको पढ़ाया था मैंने, तो वहाँ मैंने आपको बता रखा था कि यहाँ पे अगर इस तरह का क्वेश्चन आ रहा है जहाँ हम लोग ये कमांड दे रहे हैं विंडोज़ पावर सेल में जाके, तो ये चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट आती हैं और विंडोज़ पावर शेल में जाके जब हम कमांड देते हैं पाइथन माइनस माइनस वर्सन, तो इससे हमें जो भी पाइथन इंस्टॉल होगा उसका वर्सन पता चलेगा। तो डेफिनेटली ये कमांड अगर हम विंडोज़ पावर सेल में देंगे तो हमें पाइथन नहीं दिखेगा, अजय पाइथन नहीं दिखेगा। अजय इसलिए यहाँ पे आ रहा है कि जिस पीसी को में हम ये काम कर रहे होंगे, जिस या जिस लैपटॉप में हम ये काम कर रहे होंगे, उसके यूज़र में एक यूज़र का प्रोफाइल अजय होगा। तो जब भी विंडोज़ पावर सेल हम उस प्रोफाइल से जाके उस प्रोफाइल नेम से या उस यूज़र से हम लोग खोलेंगे तो हमेशा ये बाय डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ आएगा। लेकिन हाँ, उस पावर शेल में जाके आपने कमांड सिर्फ ये दे रखा है पाइथन माइनस माइनस वर्सन, तो इससे क्या होता है, जो भी पाइथन इंस्टॉल है उसका वर्सन पता चलता है। तो डेफिनेटली ये डिस्प्ले अजय नहीं करेगा, ठीक है, ये डिस्प्ले करेगा पाइथन का, और उस वक्त हो सकता है पाइथन का ये वर्सन हो तो ये डिस्प्ले करेगा, यानी आपके दिए हुए ऑप्शंस में से मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ये है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और डेफिनेटली तब नन ऑफ दिस तो नहीं होगा, नन ऑफ द अबव तो नहीं होगा। तो इस तरह से करके हम लोग अपने अप्रोप्रिएट अप्रोच से चलते हैं और क्वेश्चन को, ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को टैकल करने का सबसे बेहतरीन तरीका यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग स्टूडेंट्स आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, स्मार्ट डस्ट इज एक्चुअली. तो स्मार्ट डस्ट स्टूडेंट्स मैंने आपको पढ़ाया था जब सेंसर्स के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था और IoT के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में मैंने आपको बताया था, IoT के एप्लीकेशंस के बारे में मैंने आपको जब बताया था तो वहाँ चर्चा हुई थी स्मार्ट डस्ट की। तो स्मार्ट डस्ट क्या है, तो एक एक करके हम लोग ऑप्शंस में देखते हैं। Dust particle which comes out from the exhaust pipe of IC engine, definitely नहीं होगा, इंटरनल कंबशन इंजन से उसका कोई रिलेशन नहीं है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं, उसके बाद क्या है, सस्पेंडेड पार्टिकल्स इन एयर, ये भी स्मार्ट डस्ट नहीं है। आगे हम लोग आ जाते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ये भी नहीं है, हार्डवेयर ये भी नहीं है, definitely smart dust nano computers है। मैंने आपको बताया था कि स्मार्ट डस्ट वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं जिनके अंदर एक पूरा का पूरा इनबिल्ट कंप्यूटर है और उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं मल्टीपल फील्ड में, बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंटेशन में, किसी पर्सन के वेलबींग्स को जानने के लिए, मेडिकल फील्ड में हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। बहुत उसका ब्रॉड एप्लीकेशन है। तो छोटे-छोटे टाइनी पार्टिकल्स को हम ह्यूमन बींग्स में इंसर्ट करते हैं और उससे बॉडी इंटरनल का के इंटरनल ऑर्गन्स का इंफॉर्मेशन हमें मिल जाता है। वो डेटा हम अलग-अलग जगह अलग-अलग थिंग्स में उस डेटा को हम लोग कन्वे करते हैं और उससे बहुत सारे काम को हम लोग कर पाते हैं, बहुत सारे प्रोसेसेस को हम लोग कर पाते हैं। तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन का आंसर होगा नैनो कंप्यूटर्स। आगे हम लोग बढ़ते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स, और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन में है I R based proximity sensor senses. तो मैंने आपको बताया था स्टूडेंट्स कि जो भी I R based proximity sensors होंगे वो क्या सेंस करेंगे, तो डेफिनेटली किसी चीज की प्रॉक्सिमिटी सेंस करेंगे। प्रॉक्सिमिटी मतलब किसी चीज का नजदीक में आना। जैसे आ, मैं यहाँ खड़ा हूँ और मेरे नजदीक में कोई आता है तो मैं बोलूंगा कि मेरे प्रॉक्सिमिटी में वो पर्सन आया, ठीक है। तो ये प्रॉक्सिमिटी यानी किसी चीज का करीब होना सेंस करता है। और कैसे सेंस करता है, जो आईआर सेंसर है वो इंफ्रारेड बीम्स उससे निकलते हैं उसके सर्किट से, और वो बीम किसी पर्सन से या कोई ऑब्स्टेकल या कोई नॉन लिविंग थिंग्स कोई भी चीज हो उससे टकरा के वो बीम आता है और उससे उसका पोजीशन लोकेट किया जा सकता है और हमारे वो प्रॉक्सिमिटी में है कि नहीं इसको सेंस किया जा सकता है। तो डेफिनेटली आईआर बेस्ड जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर्स होंगे वो क्या सेंस करेंगे, तो एक एक करके हम लोग ऑप्शंस में देखते हैं। पहला ऑप्शन है विजिबल रेडिएशन इन प्रॉक्सिमिटी, यानी विजिबल रेडिएशन हमारे लाइट के अंदर जो बहुत सारे रेडिएशंस हैं उसमें से जो विजिबल रेडिएशंस हैं वो हमें लाइट के फॉर्म में दिखते हैं। यानी हमारे आसपास जो बहुत सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं उसमें जो विजिबल रेडिएशन है वही हमें लाइट के फॉर्म में दिखता है। तो डेफिनेटली यहाँ विजिबल रेडिएशन तो नहीं होगा जो इस आईआर सेंसर सेंस कर रहा है। उसके बाद क्या है, infrared radiations coming out of out in proximity of solar beam, यानी सोलर बीम से जो इंफ्रारेड रेडिएशन निकल रहा है ना उस प्रॉक्सिमिटी को सेंस करता है। नहीं, डेफिनेटली ये आंसर भी आपका नहीं है। उसका क्या है, physical things in proximity of it, यानी जो भी फिजिकल थिंग्स हैं उस सेंसर के प्रॉक्सिमिटी में उसको सेंस कर पाएगा। तो डेफिनेटली ये सही आंसर है कि जो भी फिजिकल थिंग्स होंगे, मैंने आपको बताया था ना स्टूडेंट्स कि फिजिकल थिंग्स वो सारी चीज़ें हैं जिनको हम अपने सेंस ऑर्गन से देख पाते हैं, महसूस कर पाते हैं, उनकी आवाज़ को सुन पाते हैं, वो सारी चीज़ें फिजिकल हैं, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो। तो यहाँ पे क्या है, डेफिनेटली आपका आईआर बेस्ड प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ना वो सेंस करेगा physical things in proximity of it, यानी इस आईआर सेंसर के प्रॉक्सिमिटी में जो भी फिजिकल थिंग्स, इस आईआर सेंसर के नज़दीक में जो भी फिजिकल थिंग्स आएंगे उनको आईआर की प्रॉपर्टी पे, इंफ्रारेड बीम्स की प्रॉपर्टी से वो सेंस कर पाएगा। तो डेफिनेटली ये इसका सही आंसर है। फिर भी स्टूडेंट्स बाकी ऑप्शंस को हमें देख लेना, हमें सही आंसर मिल भी गया फिर भी बाकी सारे ऑप्शंस को एक बार देख लेने की हैबिट आपको डेवलप करनी है। तो आगे हम लोग देख लेते हैं x ray diffraction in proximity, definitely ये आंसर नहीं है, और जब ये आंसर नहीं है तो ऑल ऑफ द अबव भी नहीं होगा, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर है the physical things in proximity of it. Next question में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, how much closer the output of the sensor is to its real value can be termed as. ठीक है, यानी इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि how much closer the output of the sensor, यानी सेंसर का जो आउटपुट हमें मिलेगा, सेंसर का जो आउटपुट हमें मिलेगा वो कितना क्लोजर होगा अपने रियल वैल्यू के। ठीक है, इसमें पूछा जा रहा है कि सेंसर का जो आउटपुट होगा वो कितना क्लोजर होगा, हाउ मच क्लोजर अपने रियल वैल्यू के। इस टर्म को हम लोग क्या कहते हैं, तो मैंने आपको बताया था स्टूडेंट्स कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेंसर में कि इस टर्म को हम लोग बोलते हैं एक्यूरेसी।
ठीक है ना? यानी हम लोग बोलते हैं ना कि किसी डिवाइस से अगर हमने मेजरमेंट लिया, वो मेजरमेंट कितना एक्यूरेट है, तो डेफिनेटली जितना ज्यादा एक्यूरेट होगा उसका मतलब है कि अपने रियल वैल्यू से वो जो आउटपुट हमें मिल रहा है, वो जो मेजरमेंट का आउटपुट मिल रहा है, वो रियल वैल्यू से जितना क्लोजर होगा उतना ही एक्यूरेट होगा। तो इसका आंसर होगा एक्यूरेसी। फिर भी एक बार सारे ऑप्शंस पे गौर कर लेना है, तो सेलेक्टिविटी नहीं होगा, ड्रिफ्ट नहीं होगा, सेंसिटिविटी नहीं होगा, प्रिसीजन नहीं होगा, तो डेफिनेटली एक्यूरेसी, यानी इस क्वेश्चन का आंसर एक्यूरेसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, connectivity in IoT includes and enables. तो हमने देखा था स्टूडेंट्स जब हमने IoT के एप्लीकेशंस को और IoT के कैरेक्टरिस्टिक्स को, खासकर हमने जब IoT के कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ा था तो हमने देखा था कि कनेक्टिविटी भी एक कैरेक्टरिस्टिक है, और कनेक्टिविटी का मतलब यहाँ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है connectivity in IoT includes and enables, यानी जो कनेक्टिविटी टर्म है ना IoT में, वो क्या करता है, किन किन चीज़ों को इंक्लूड करता है और किन किन चीज़ों को सक्षम बनाता है। तो डेफिनेटली अगर एक एक करके आंसर्स पे हम लोग गौर करें तो विजिबिलिटी तो नहीं होगा, विजिबिलिटी एंड सेफ्टी भी नहीं होगा, एक्सेसिबिलिटी एंड कंपेटिबिलिटी होगा। क्योंकि कनेक्टिविटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स के बीच में अगर हम कनेक्शन एस्टैब्लिश कर रहे हैं तो डेफिनेटली उनके बीच में कनेक्टिविटी होनी चाहिए, और कनेक्टिविटी तभी हो पाएगी जब उन थिंग्स के बीच में, उन डिवाइस के बीच में एक्सेसिबिलिटी हो और कंपेटिबिलिटी हो। यानी अगर, अ, वियरेबल्स को हम कनेक्ट कर रहे हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, तो डेफिनेटली उन दोनों के बीच में कनेक्ट करने का जरिया जो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, हम लोग ब्लूटूथ यूज़ करते हैं, और ब्लूटूथ डेफिनेटली कनेक्ट करा पा रहा है इस वियरेबल को, इस स्मार्ट वॉच को हमारे मोबाइल फ़ोन से, और कनेक्ट करा पा रहा है, तो डेफिनेटली इन दोनों डिवाइसेस के बीच में उसकी एक्सेसिबिलिटी है और इन दोनों डिवाइसेस को वो कनेक्ट करा पा रहा है, यानी इन दोनों डिवाइसेस के लिए वो कंपेटेबल भी है, यानी यहाँ पे कंपेटिबिलिटी भी है। तो ये एक बेहतरीन चीज़ है, इसका आंसर आपको यहाँ से मिल जाता है। फिर भी बाकी आंसर्स पे, बाकी ऑप्शंस पे भी अगर हम लोग गौर करेंगे तो फिजिबिलिटी डेफिनेटली नहीं होगा, अकाउंटेबिलिटी डेफिनेटली नहीं होगा, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एक्सेसिबिलिटी एंड कॉम्पेटिबिलिटी। तो इस तरह से स्टूडेंट्स हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 10 जो है, तो इसमें है Python cannot be used in for, यानी पाइथन को हम लोग नहीं यूज कर सकते हैं किस चीज में। तो एक एक करके सारे ऑप्शंस में हम लोग देखेंगे। इंटरनेट स्क्रिप्टिंग है, सिस्टम प्रोग्रामिंग है, कंपोनेंट इंटीग्रेशन है, गेम प्रोग्रामिंग है, और उसके बाद नन ऑफ द अबव। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही बताया था कि क्वेश्चन में कभी-कभी कुछ हिडन चीजें रहती है, उस पर ध्यान देना रहता है, और ये हिडन चीजें स्टूडेंट को कंफ्यूज करने के लिए जानबूझ के क्वेश्चन बनाने वाले लोग देते हैं यहाँ पे, कि स्टूडेंट्स का एक्चुअल नॉलेज यहाँ पे पता चल सके कि कितना डेप्थ से उसका नॉलेज है, वो कंफ्यूज नहीं हो रहा है। डेफिनेटली अगर किसी के पास बहुत स्ट्रांग नॉलेज होगा, कोई बहुत फर्म नॉलेज होगा, तो वो छोटी-मोटी चीज़ों से अगर उसको कंफ्यूज भी किया जाए तब भी उसे सही आंसर मिल जाएगा, सही आंसर उसे पता होगा, क्योंकि उसके पास फर्म नॉलेज है, इन डेप्थ नॉलेज है। तो छोटे-मोटे कंफ्यूजन्स को क्रिएट भी किया जाए तो भी वो स्टूडेंट सही आंसर तक पहुंच जाएगा। तो ये स्टूडेंट्स के मेरिट को जांचने के लिए, ये स्टूडेंट्स के, अ, एबिलिटी को जांचने के लिए जानबूझ के कुछ क्वेश्चंस ऐसे क्रिएट किए जाते हैं।
और खासकर ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं ना जो कंफ्यूज करने के लिए बने होते हैं, उसमें निगेटिविटी का सहारा लिया जाता है, यानी नॉट, डोंट, कैनॉट, ये सब सारी, सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं। तो डेफिनेटली यहाँ भी एक कैनॉट टर्म यूज़ हुआ है। तो Python cannot be used in for, यानी पाइथन को हम नहीं यूज़ कर सकते हैं किन चीज़ों में। तो इंटरनेट स्क्रिप्टिंग में हम लोग पाइथन को यूज़ करते हैं, सिस्टम प्रोग्रामिंग में भी पाइथन को हम लोग यूज़ करते हैं, कंपोनेंट इंटीग्रेशन में भी पाइथन को हम लोग यूज़ करते हैं, गेम प्रोग्रामिंग में भी पाइथन को हम लोग यूज़ करते हैं। तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स इसका आंसर हो जाएगा नन ऑफ द अबव, क्योंकि ये सारे आंसर्स एप्लीकेबल हैं, लेकिन जो नहीं एप्लीकेबल है पाइथन का इस्तेमाल जिस चीज़ के लिए हम नहीं कर सकते हैं वो पूछा जा रहा है। तो इसमें कर सकते हैं इस्तेमाल, इसमें कर सकते हैं, इसमें कर सकते हैं, इसमें कर सकते हैं, तो डेफिनेटली इसका आंसर नन ऑफ दीज हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट में हम लोग आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, auto ID centre in MIT emphasised on. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था ना कि Internet of Things की शुरुआत जो हुई थी ना, IoT की जो शुरुआत हुई थी वो Massachusetts Institute of Technology Boston में जो है यूएसए में, तो एमआईटी बोस्टन में वो शुरू हुआ था ऑटो आईडी सेंटर करके, और सर, सर केविन एस्थॉन ने वहाँ शुरू किया था। वो उन्होंने क्या किया था कि आरएफआईडी को यूज किया था पीपल को टैग और ट्रैक करने के लिए, और इवन पीपल ही नहीं थिंग्स को भी टैग और ट्रैक करने के लिए उन्होंने शुरू किया था। तो उसी के बारे में यहाँ एमआईटी क्या है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो बोस्टन में है यूएसए में, तो वहाँ ऑटो आईडी सेंटर शुरू हुआ था जिसको सर केविन एस्थॉन ने शुरू किया था। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जो auto ID centre in MIT, तो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में मैंने आपको पढ़ा रखा है स्टूडेंट्स कि Massachusetts Institute of Technology Boston में ऑटो आईडी सेंटर शुरू हुआ था, सर केविन एस्थॉन ने शुरू किया था। तो उसमें क्या है, auto ID centre in MIT emphasised on, यानी यहाँ जोर दिया गया किस चीज के लिए शुरू किया गया। तो यहाँ एक एक करके क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। QR code tagging of things, तो क्यूआर कोड तो उस समय आया भी नहीं था। क्या है, Bluetooth tagging of the people, ये भी नहीं था। RFID tag, tagging of the people only, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि आरएफआईडी टैगिंग तो थी लेकिन सिर्फ पीपल ओनली यानी लोगों के लिए ही नहीं बल्कि थिंग्स के लिए भी, यानी लिविंग और नॉन लिविंग सारी थिंग्स, सारे थिंग्स के लिए एमआईटी में जो ऑटो आईडी सेंटर शुरू हुआ था वहां आरएफआईडी टैगिंग करने की शुरुआत सर केविन एस्थॉन ने किया था। और वहां क्या था कि सभी चीजों को, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, पर्सन्स हो, थिंग्स हो, सबको हम टैग कर पाए, सबका पोजीशन, सबकी ट्रैकिंग हम वहां पे कर पाए, सबका रिकॉर्ड हम मेंटेन कर पाए आरएफआईडी को यूज करके। तो आरएफआईडी टैगिंग तो है लेकिन पीपल ओनली नहीं बल्कि पीपल और थिंग्स दोनों का। के बाद के ऑप्शन में वो सारी चीजें हैं। इसमें क्या है, RFID tagging of people and things, तो डेफिनेटली ये आंसर सही है और ये सही है तो ऑल ऑफ द अबव तो नहीं होगा, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो गया RFID tagging of people and things. ठीक है स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं।
नेक्स्ट में क्या है, which of the following is are not a popular Python implementation, यानी इसमें से कौन सा पाइथन का पॉपुलर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो पाइथन का जो इम्प्लीमेंटेशन होता है ना, पाइथन के साथ जो भी हम लोग यूज करते हैं, सपोर्टिंग लैंग्वेजेस यूज करते हैं, या पाइथन में के अंदर हम लोग बहुत सारे प्रोग्राम्स को हम लोग रन कराते हैं, तो उसमें से कौन सा ये नहीं है उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो डेफिनेटली सी पाइथन को हम लोग पाइथन इम्प्लीमेंटेशन में हम लोग यूज करते हैं, पाईपाई को हम लोग पाइथन इम्प्लीमेंटेशन में हम लोग यूज करते हैं, कॉपर पाइथन करके कोई भी चीज़ नहीं होती है। आयरन पाइथन होता है, जे पाइथन होता है, लेकिन कॉपर पाइथन करके कोई भी चीज़ नहीं होती है। तो स्टूडेंट्स इसका आंसर हो गया कॉपर पाइथन। तो पाइथन इम्प्लीमेंटेशन जो पॉपुलर पाइथन इम्प्लीमेंटेशन है, मैंने जब पाइथन पढ़ाया था आपको तो ये बताया था कि कौन-कौन से पॉपुलर पाइथन इम्प्लीमेंटेशन को हम लोग यूज़ करते हैं। तो सी पाइथन भी है, पाईपाई भी है, ठीक है। तो यहाँ पूछा जा रहा है, यहाँ भी स्टूडेंट्स आपको ध्यान देना है कि यहाँ भी आपको कंफ्यूज करने के लिए नॉट दिया हुआ है कि which of the following is और आर, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, तो इज आर दोनों दिया हुआ है ओब्लिक करके, is not a popular Python implementation, तो नहीं है। पूछा जा रहा है कि कौन सा इसमें पॉपुलर पाइथन इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो सी पाइथन है पॉपुलर पाइथन इम्प्लीमेंटेशन, पाईपाई भी है, लेकिन कॉपर पाइथन जैसा कुछ नहीं होता है। आगे दूसरे ऑप्शन पे भी अगर हम लोग गौर करें तो जे पाइथन भी होता है, आयरन पाइथन भी होता है, डेफिनेटली कॉपर पाइथन करके कुछ भी नहीं है। तो ये सही आंसर इसका होगा copper Python. Students next question में हम लोग आ जाते हैं। आगे क्या है, the programming paradigm can be termed as. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था प्रोग्रामिंग पैराडाइम के बारे में। तो प्रोग्रामिंग पैराडाइम क्या होता है, तो डेफिनेटली प्रोग्रामिंग पैराडाइम, पैराडाइम का मतलब ही होता है ढांचा, एक मॉडल। तो प्रोग्रामिंग पैराडाइम क्या है, डेफिनेटली एक मॉडल तो है, ठीक है। यहाँ भी कैन बी टर्म्ड एज पूछा जा रहा है, तो मॉडल तो है, आपको आंसर मिल गया। लेकिन अब यहाँ ध्यान देना है कि यहाँ कंफ्यूज करने वाला नेगेटिव टर्म नहीं है, यानी नॉट, कैनॉट, डोंट, ये सारी चीजें नहीं है। तो पूछा जा रहा है programming paradigm can be termed as, तो यहाँ आपको आंसर मिल गया। लेकिन मैंने आपको हमेशा बताया है कि आपको एक ऑप्शन सही दिख रहा हो फिर भी आप सारे ऑप्शंस पे एक बार गौर जरूर करें, हो सकता है एक से ज्यादा ऑप्शन सही हो और नीचे में दिया हुआ ऑप्शन लास्ट ऑप्शन कि more than one option is correct, ऐसा भी होता है। तो यहाँ आपको अगर ध्यान देना है, यहाँ आपको देखना है, थोड़ा सा अगर साइज छोटा कर लें, अगर आपको ये क्लियर से लास्ट ऑप्शन में दिखे, आ जाते हैं हम लोग। तो इसमें क्या है, सबसे पहले कि एक मॉडल है प्रोग्रामिंग पैराडाइम, ऑर्गेनाइजेशन प्रिंसिपल है। पैराडाइम का मतलब ही होता है ढांचा, ऑर्गेनाइजेशन प्रिंसिपल, जिसके बेसिस पे चीज़ों को हम खड़ा करते हैं, चीज़ों को हम बनाते हैं, चीज़ों का हम एक ढांचा तैयार करते हैं, एक मॉडल तैयार करते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन प्रिंसिपल है। उसका क्या है, style of building the structure and elements of computer programs, ये भी है। हार्डवेयर स्किल नहीं है। तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन में हमें एक दो तीन ऑप्शन सही मिल रहे हैं और लास्ट में ये भी दिया हुआ है more than one option is correct, तो डेफिनेटली यहाँ पे more than one option is correct answer हमारा हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, features of Python programming can be, यानी पाइथन प्रोग्रामिंग के फीचर्स क्या-क्या हो सकते हैं। तो यहाँ अगर हम लोग देखें मच स्मॉलर कोड, डेफिनेटली ये पाइथन को बहुत बेहतरीन बनाने वाले कारणों में से एक कारण ये है कि पाइथन के कोड्स बहुत छोटे-छोटे होते हैं। जिस काम को करने के लिए जावा में हमें तीन चार पेज की कोडिंग करनी पड़े, हो सकता है पाइथन में सिर्फ चार पाँच लाइन छः लाइन में ही हमारा वो काम हो जाए। तो पाइथन की एक बहुत बड़ी खासियत है कि इसके कोड्स बहुत स्मॉलर होते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है फीचर्स ऑफ पाइथन, तो डेफिनेटली मच स्मॉलर कोड एक फीचर है पाइथन का। आगे क्या है, less to type, debug and maintain. Definitely Python में हमें बहुत कम टाइप करना पड़ता है, तो डिबग करना भी आसान और मेंटेन करना भी आसान होता है। आगे क्या है, no lengthy compile and link steps, तो डेफिनेटली इसको कंपाइल करने में कंपाइल और लिंक स्टेप्स भी लेंदी नहीं होते हैं, ये भी पाइथन का एक फीचर है। Much better than statically type language, तो डेफिनेटली पाइथन जो है डायनामिकली टाइप लैंग्वेज को हम लोग यूज करते हैं पाइथन प्रोग्रामिंग में। तो यहाँ क्या है, definitely statically, statically type languages से ये मच मच बेटर होगा। तो इसमें अब तक के सारे ऑप्शन सही दिख रहे हैं और लास्ट में दिया हुआ है ऑल ऑफ द अबव, तो डेफिनेटली हमारा answer all of the above हो जाएगा इसके लिए। स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, IIoT and CIoT means. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही बताया था कि ब्रॉडली हम Internet of Things को दो पार्ट में जाके क्लासीफाई कर देते हैं, एक इंडस्ट्रियल Internet of Things, दूसरा कंज्यूमर Internet of Things. तो यहाँ वही दोनों चीजें हैं, IIoT का मतलब इंडस्ट्रियल Internet of Things और CIoT का मतलब कंज्यूमर Internet of Things. तो डेफिनेटली अब एक एक करके हम लोग आंसर्स को देखेंगे। तो यहाँ क्या है, industrial internet of things and central internet of things, ये नहीं होगा। आगे क्या है, international internet of things and central internet of things respectively, ये भी आंसर नहीं है। Industrial internet of things and computer internet of things, ये भी नहीं है। आगे क्या है, industrial internet of things and consumer internet of things respectively, definitely यही हमारा सही आंसर है। फिर भी लास्ट ऑप्शन को एक बार और हम लोग, एक बार हम लोग जरूर देख लें। तो यहाँ क्या है, international internet of things and consumer internet of things respectively, तो ये नहीं है, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ये। और इसमें क्या है, industrial internet of things and consumer internet of things. मैंने आपको स्टूडेंट्स क्लास में पढ़ा रखा था कि Internet of Things को दो पार्ट में हम क्लासीफाई करते हैं। डेफिनेटली हमारा वर्ल्ड क्लासिफिकेशन का बहुत सारा बेस हो, बेस हो सकता है, ठीक है, किस बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं। तो डेफिनेटली वर्ल्ड को एक तरह से हम क्लासीफाई करते हैं कि producers and consumers, producers and consumers. तो प्रोड्यूस, प्रोड्यूसर्स कौन हो गए, कौन से लोग हो गए या कौन सा ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो जहां प्रोडक्शन होता है यानी डेफिनेटली इंडस्ट्रीज। तो एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन हम लोग कर सकते हैं कि इंडस्ट्रीज जहां प्रोडक्शन हो रहा है चीजों का, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है चीजों की, और एक हो गया सेक्शन कंज्यूमर्स के जो उन मैन्युफैक्चर आइटम्स को, उन प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करेंगे। तो डेफिनेटली Internet of Things का भी जो ब्रॉड एरिया है ना, जो बहुत बड़ा दायरा है, उसको भी इसी तरह हम लोग दो पार्ट में क्लासीफाई करते हैं। इंडस्ट्री से जुड़ी हुई चीजों के लिए इंडस्ट्रियल Internet of Things, जहां प्रोडक्शन हो रहा है, लोगों के लिए चीजें मैन्युफैक्चर हो रही हैं, और उन मैन्युफैक्चर्ड आइटम को जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कंज्यूम कर रहे हैं, जो कंज्यूमर्स, उनके लिए जो Internet of Things की चीजें हैं, जो कंसेप्ट है, जो रूल्स हैं, जो लॉज हैं, जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो कम्युनिकेशन के के जरिए हैं, जो थिंग्स के बीच में कनेक्शन स्टैब्लिश करते हैं, वो सारी चीज़ें आ गई कंज्यूमर Internet of Things में। तो यहाँ आंसर ये हो जाएगा industrial internet of things and consumer internet of things respectively. तो स्टूडेंट्स हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, सिक्सटींथ नंबर क्वेश्चन। यहाँ क्या है, IoT can include, IoT can include यानी IoT इंक्लूड कर सकता है, IoT के अंदर आ सकता है। Definitely Raspberry Pi modules IoT के अंदर आएंगे, क्योंकि रास्पबेरी पाई मॉड्यूल्स का इस्तेमाल करके बहुत सारे IoT के एप्लीकेशंस को हम लोग कर पाते हैं। ऑर्डिनो मॉड्यूल्स भी इसमें आएंगे, ऑर्डिनो का इस्तेमाल करके भी बहुत सारे एप्लीकेशंस को हम लोग कर पाते हैं IoT में। Android based systems, definitely mobiles को Internet of Things में हम लोग कनेक्टिविटी के लिए मोबाइल्स से हम लोग मोबाइल्स और अलग अलग थिंग्स के बीच में हम लोग कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करते हैं और मोबाइल हमारा एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करता है। कुछ स्मार्ट टीवी भी हमारे एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करते हैं, स्मार्ट इंटरैक्टिव फ्लैट पैनल्स भी हमारे एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करते हैं, ठीक है। उसका क्या हो गया, I R based sensors यानी इंफ्रारेड बेस्ड सेंसर्स जो होंगे उनका भी इस्तेमाल हम Internet of Things में करेंगे। यानी इसमें सारे ऑप्शन सही दिख रहे हैं और डेफिनेटली इसीलिए लास्ट में ये ऑप्शन भी दिया हुआ है all all of the above का, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा all of the above. Next question में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा seventeen number question. Seventeen number question में क्या है, which of the following cannot be considered as the advantages of converting a physical quantity into electrical signal. यानी इस क्वेश्चन में क्या है, अब स्टूडेंट्स आपको हमेशा ध्यान देना है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि कंफ्यूज करने के जानबूझ के नेगेटिविटी को क्वेश्चन में यूज किया जाता है, तो यहाँ कैनॉट है यानी नेगेटिविटी है, इस पे आपको खास करके ध्यान देना है, खास करके फोकस करना है। कैनॉट यहाँ पे दिया हुआ है तो इसको आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन को एक बार और हम लोग पढ़ लें, which of the following cannot be considered as the advantages of converting a physical quantity physical quantity into electrical signal. यानी इन सारे ऑप्शंस में से किसको हम लोग नहीं कह सकते हैं कि वो एडवांटेज है, किसका एडवांटेज, तो जहां हम फिजिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में हम कन्वर्ट कर सकें, ठीक है। यानी हम लोग देखते हैं ना कि फिजिकल क्वांटिटीज को ट्रांसड्यूसर के हेल्प से, यानी फिजिकल क्वांटिटी सबसे पहले क्या होता है कि फिजिकल क्वांटिटीज को सेंसर के हेल्प से हम लोग सेंस करते हैं और उस सेंस किए हुए डेटा को इलेक्ट्रिकल पल्स में हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं ट्रांसड्यूसर्स के हेल्प से। उस इलेक्ट्रिकल पल्स को कन्वर्ट में कन्वर्ट करने से हमें बहुत बहुत फायदा मिलता है, जो Internet of Things के पिछले क्लासेस में हम लोगों ने देख रखा है। तो उन सारे एडवांटेजेस में से, उन सारे फायदे में से इन जो कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं उसमें से कौन सा है जो एडवांटेजेस नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो एक एक करके सारे क्वेश्चन पे हम लोग गौर करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि electrical signals are easily transmitted and processed. तो होता क्या है कि किसी क्वांटिटी को, किसी फिजिकल क्वांटिटी को अगर सेंसर ने सेंस किया और बाद में ट्रांसड्यूसर के हेल्प से हम लोग उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर दे रहे हैं, तो डेफिनेटली उसका हमें बहुत सारा एडवांटेजेस मिल रहा है, जिसमें से ये भी एक एडवांटेजेस है।
ठीक है, electrical signals are easily transmitted and processed, तो डेफिनेटली ये एडवांटेज है इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने का किसी भी क्वांटिटी को। और यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन नहीं है, कैनॉट बी, तो ये है, ठीक है। आगे क्या है, large power is needed to control the electrical system, ठीक है, तो ये डेफिनेटली हमारा एडवांटेज नहीं है। आगे क्या है, amplification and attenuation of electrical signals are easy, ये भी एडवांटेज है। आगे क्या है, measuring instruments measuring electrical signals are compact and accurate, definitely ये भी हमारा एडवांटेजेस है। तो इसमें से क्या दिख रहा है हमें, ये एडवांटेज नहीं है, large power is needed to control electrical system, definitely ये डिसएडवांटेज है, क्योंकि हमारे लिए जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो वहाँ क्या है, उसको कंट्रोल करने के लिए ना लार्ज पावर की रिक्वायरमेंट है, तो ये एडवांटेज नहीं है, तो डेफिनेटली ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। और जब हमारा वो सही आंसर हो गया तो more than one option is correct, ये भी हमारा नहीं होगा, ठीक है। तो हमें ये आंसर मिल रहा है इस क्वेश्चन का। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग आ जाएंगे 18 नंबर क्वेश्चन में। 18 नंबर क्वेश्चन में fill in the blanks type का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं। यहाँ पे क्या है दिया हुआ है, sensing element and fill in the blanks दिया हुआ है, यानी डैश लाइन दिया हुआ है, are the parts of again fill in the blanks दिया हुआ है, यानी डैश लाइन दिया हुआ है, यानी definitely fill in the blanks type का ये क्वेश्चन है। इसमें डेफिनेटली भी हमारे, हमारे जो भी ऑप्शंस होंगे उसमें उसका दो पार्ट होगा। तो आपने देखा यहाँ जितने भी ऑप्शंस हैं इसमें कॉमा से सेपरेट करके दो टर्म्स दिए हुए हैं। तो इसमें एक एक करके सारे ऑप्शंस पे अगर हम लोग गौर करें तो यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि sensing element and dash are the parts of dash, ठीक है। तो एक एक करके सारे ऑप्शंस को बैठाने की हम लोग कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, अगर इसको हम लोग बैठाएं एक्चुएटिंग एलिमेंट्स एंड सेंसर्स, तो आपका क्वेश्चन क्या बनेगा, sensing element and actuating elements are the part of sensors. तो डेफिनेटली ये ऑप्शन नहीं है। आगे क्या है, sensing element and actuating elements are the parts of transducer, ये ऑप्शन भी नहीं है। आगे क्या है, sensing element and transducing elements are the part of sensor, ये भी नहीं है। आगे क्या है, transducing element, sensing element and transducing elements are the part of actuator, ये भी नहीं है। तो यहाँ पे लास्ट ऑप्शन जो है, लास्ट ऑप्शन क्या है, sensing element and transducing elements are the parts of transducers. तो स्टूडेंट्स ट्रांसड्यूसर्स के यूनिट में, आ, उस यूनिट में जहाँ ट्रांसड्यूसर्स का टॉपिक था वहां मैंने आपको बताया था कि ट्रांसड्यूसर्स के अंदर, मैंने आपको बताया था कि ट्रांसड्यूसर्स के अंदर दो पार्ट होगा, जिसमें पहला होगा सेंसिंग एलिमेंट, दूसरा होगा ट्रांसड्यूसिंग एलिमेंट। तो अगर हम लोग लास्ट ऑप्शन को देखें तो यहाँ सारी चीज़ें फिट हो जा रही हैं इसमें। लास्ट ऑप्शन को अगर हम लोग देखें तो सारी चीज़ें इसमें फिट हो जा रही हैं। पहले वाले ब्लैंक स्पेस में, फिल इन द ब्लैंक्स वाले स्पेस में इसको हम लोग ले जाके फिल करेंगे और दूसरे वाले में इसको ले जाके हम लोग फिल करेंगे, तो बन क्या जा रहा है, sensing element and transducing element are parts of transducers. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि ट्रांसड्यूसर्स होगा, उसमें एक पार्ट होगा सेंसिंग एलिमेंट और दूसरा पार्ट होगा ट्रांसड्यूसिंग एलिमेंट। तो ये ऑप्शन हमारा सही है, हम लोग इस ऑप्शन को टिक करेंगे इस क्वेश्चन के लिए। तो आगे आ जाते हैं स्टूडेंट्स हम लोग। तो स्टूडेंट्स आगे हम लोग आ जाते हैं नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन में। इसमें क्या है, विच ऑफ दिस और ओब्लिक करके दिया हुआ है this is are not examples of transducers. तो इसमें से कौन से ऐसे हैं जो ट्रांसड्यूसर्स के एग्जाम्पल नहीं हैं? तो मैंने आपको पहले ही बताया कि ट्रांसड्यूसर क्या है। ट्रांसड्यूसर वो एक ऐसा डिवाइस है जो किसी क्वांटिटी को, किसी सिग्नल को, अ, किसी फॉर्म ऑफ एनर्जी को अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट कर सके। तो एक एक करके सारे ऑप्शंस में हम लोग देखेंगे। स्पीकर, डेफिनेटली स्पीकर ट्रांसड्यूसर है, लेकिन ये क्वेश्चन क्या है, इसमें नॉट दिया हुआ है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि क्वेश्चंस में आपको बहुत ध्यान देना है कि कुछ कंफ्यूजिंग एलिमेंट तो नहीं दिए हुए हैं, और कंफ्यूजिंग एलिमेंट कैसे होते हैं, तो ज़्यादातर निगेटिविटी वाले होते हैं। तो यहाँ नॉट दिया हुआ है, यानी इसमें से कौन ट्रांसड्यूसर के एग्जाम्पल नहीं है। तो स्पीकर तो ट्रांसड्यूसर का एग्जाम्पल है, इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। इलेक्ट्रिक मोटर भी ट्रांसड्यूसर का एग्जाम्पल है, इसलिए ये ऑप्शन भी नहीं होगा। ट्रांसफार्मर ट्रांसड्यूसर का एग्जाम्पल नहीं है, क्योंकि ट्रांसड्यूसर के डेफिनेशन के हिसाब से ट्रांसड्यूसर वो सारे डिवाइस हैं जो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ अगर हम लोग देखें तो स्पीकर डेफिनेटली हमारे इलेक्ट्रिकल सिग्नल को साउंड सिग्नल में कन्वर्ट करता है। इलेक्ट्रिक मोटर में क्या होता है, तो हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनपुट देते हैं, जिससे हमें मैकेनिकल एनर्जी आउटपुट मिलता है। तो डेफिनेटली यहाँ भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट किया जा रहा है। लेकिन ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस है जहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनपुट हम लोग दे रहे हैं और आउटपुट में भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी ही हमें मिल रहा है, यानी वन फॉर्म ऑफ एनर्जी को अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर रहा है ये डिवाइस। तो डेफिनेटली हमारा ये ऑप्शन सही होगा। फिर भी बाकी बचे ऑप्शंस पे भी हमें जरूर एक बार गौर कर लेना। तो माइक्रोफोन, माइक्रोफोन भी ट्रांसड्यूसर का एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ हम लोग जो बोलते हैं ना या कोई म्यूजिक प्ले करते हैं तो वो साउंड सिग्नल है, उसको वो इलेक्ट्रिकल पल्स में कन्वर्ट कर देता है, जिसको उस सर्किटरी में ले जाके हम प्रोसेस करते हैं, एम्पलीफायर से एम्पलीफाई करते हैं, उस साउंड सिग्नल को कहीं और हम इस्तेमाल करते हैं। तो definitely all of the above तो नहीं होगा, यानी ट्रांसफार्मर इसका सही आंसर है। स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या है, W O T, W O T is, यानी डब्ल्यू ओ टी क्या है। तो स्टूडेंट्स क्लास में मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू ओ टी का मतलब होता है वेब ऑफ थिंग्स। तो यहाँ एक एक करके अगर आंसर्स पे हम लोग गौर करेंगे तो वर्ल्ड ऑफ थिंग्स तो नहीं होगा, वायरलेस ऑपरेशनल टेक्नोलॉजी भी नहीं होगा, वायर्ड ऑपरेशनल टेक्नोलॉजी भी नहीं होगा, वेव ऑफ थिंग नहीं। वेव का मतलब क्या होता है, इस तरह वाला साइन वेव, कॉस वेव, ये सब वो नहीं। वेब ऑफ थिंग, वेब एक जाल की परिकल्पना की गई जहां इंटरनेट को हम लोग स्टैब्लिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या है, वेब ऑफ थिंग्स, तो ये इसका सही आंसर है।
इस तरह स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं। ट्वेंटी फ़र्स्ट नंबर क्वेश्चन जो है, इसमें क्या है? In order to create Arduino based contactless IR thermometer the temperature reading can be taken on. यानी अगर आईआर बेस्ड कॉन्टैक्टलेस थर्मोमीटर हमें बनाना है तो उसकी रीडिंग को हम लोग कहाँ कहाँ ले सकते हैं? तो डेफिनेटली एलसीडी डिस्प्ले पे भी उसकी रीडिंग को ले सकते हैं, मैंने आपको स्टूडेंट्स पढ़ा रखा है। एलईडी डिस्प्ले पे भी उसकी रीडिंग को ले सकते हैं, सीरियल मॉनिटर पे भी उसकी रीडिंग को ले सकते हैं, मोबाइल ऐप पे भी उसकी रीडिंग को ले सकते हैं। कैसे? तो एस सी ज़ीरो फाइव जो है ना, वो शील्ड है ब्लूटूथ का, यानी ऑर्डिनो के बोर्ड पे हम ब्लूटूथ के शील्ड को लगा के जो इंफॉर्मेशन ऑर्डिनो के बोर्ड तक आ रहा है उसको ब्लूटूथ के हेल्प से मोबाइल एप्लीकेशन पे हम भेज सकते हैं और वहाँ उसकी रीडिंग को हम लोग देख सकते हैं। ब्लूटूथ शील्ड को लगा के, ब्लूटूथ मॉड्यूल को लगा के, जो एस सी ज़ीरो फाइव के नाम से आता है उसको हम लोग लगा के ब्लूटूथ के हेल्प से उस डेटा को हम लोग मोबाइल एप्लीकेशन को भी भेज के वहाँ भी I R based thermometer की रीडिंग को हम लोग देख सकते हैं। तो डेफिनेटली ये सारे ऑप्शन सही हैं और लास्ट में दिया हुआ ऑल ऑफ द अबव, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. तो ये इसका सही आंसर है। स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेकेंड नंबर क्वेश्चन। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं ट्वेंटी सेकंड नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या है, आईबीएम वाटसन इज ए. तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले के लेक्चर्स में और क्लासेस में मैंने आपको पढ़ा रखा है IoT प्लेटफॉर्म्स के बारे में भी और डेवलपमेंट बोर्ड्स के बारे में भी। IoT प्लेटफॉर्म्स क्या होते हैं? क्लाउड बेस्ड प्लेटफॉर्म्स होते हैं जिनके हेल्प से हम थिंग्स के बीच में कनेक्टिविटी स्टैब्लिश कर पाते हैं, इंफॉर्मेशन को शेयर एंड एक्सचेंज कर पाते हैं, डेटा को हम लोग सेंड कर पाते हैं, कमांड एंड कंट्रोल दे पाते हैं। तो होता क्या है कि आईबीएम वाटसन, तो मैंने आपको पहले ही पढ़ा रखा है कि आईबीएम वाटसन डेफिनेटली एक IoT प्लेटफॉर्म है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक एक करके सारे ऑप्शंस को हम लोग देखें तो आईबीएम वाटसन डेवलपमेंट बोर्ड नहीं है, एमक्यूटीटी ब्रोकर नहीं है, कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल नहीं है, ये है IoT प्लेटफॉर्म और डेफिनेटली लास्ट ऑप्शन ट्रांसड्यूसर नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा IoT प्लेटफॉर्म। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 और इसमें पूछा जा रहा है सोनी स्प्रेसेंस इज अ। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही पढ़ा रखा है कि सोनी स्प्रेसेंस जो है ना वो सोनी कंपनी का बनाया हुआ एक डेवलपमेंट बोर्ड है, बल्कि एक नहीं ग्रुप ऑफ डेवलपमेंट बोर्ड है। बहुत सारे मिलते जुलते वर्क के लिए अलग अलग डेवलपमेंट बोर्ड को सोनी कंपनी बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है, जिसका उसने ट्रेड नेम रखा है सोनी स्प्रेसेंस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेफिनेटली ये डेवलपमेंट बोर्ड है, एमक्यूटीटी ब्रोकर नहीं है, कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल नहीं है, IoT प्लेटफॉर्म नहीं है, ट्रांसड्यूसर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डेवलपमेंट बोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आ जाते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन। इसमें क्या है, the original reading of soil moisture sensor, यानी सॉइल मॉइस्चर सेंसर की जो ओरिजिनल रीडिंग होगी उससे जुड़े हुए ऑप्शंस हैं। तो इसमें क्या है, can be taken on serial monitor, यानी ओरिजिनल रीडिंग को हम लोग सीरियल मॉनिटर, अब सीरियल मॉनिटर हमेशा ध्यान देना है कौन सा होगा, तो आर्डिनो आईडीई के साथ उसके टूल्स में आता है सीरियल मॉनिटर। यानी अगर आर्डिनो बोर्ड को हम लोग डेटा केबल से कनेक्ट कर रखे हैं तो उसकी रीडिंग को आर्डिनो आईडीई में जाके, वहाँ टूल्स में जाके हम लोग सीरियल मॉनिटर पे भी डेटा को हम लोग देख सकते हैं। तो डेफिनेटली इसकी जो ओरिजिनल रीडिंग आएगी ना, उसको सीरियल मॉनिटर पे हम देख पाएंगे। और ओरिजिनल रीडिंग जो आती है स्टूडेंट्स, मैंने आपको प्रैक्टिकल में भी बताया था कि ओरिजिनल रीडिंग 1 से 1023 के बीच में हमें मिलता है। तो ओरिजिनल रीडिंग जो होगा एक नंबर होगा 1 से लेके 1023, इसका मतलब 1 क्या है 1% और 1023 क्या है उसका 100%, ठीक है। यानी सॉइल मॉइस्चर अगर 1% है तो हमें उसकी रीडिंग, ओरिजिनल रीडिंग मिलेगी 1 के फॉर्म में। और अगर मान लो इनकेस ऐसा होता है कि सॉइल मॉइस्चर 100% है, तब वहाँ सेंसर हमें जो रीडिंग दिखाएगा वो 1023 होगा। यानी कहने का मतलब 1 से 1023 के बीच में रीडिंग का मतलब 1 से 100% की जो रीडिंग है। तो हमें ओरिजिनल रीडिंग जो मिलती है ना, वो कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू के बीच में मिलती है जो 1 से 1023 के बीच में लाई करता है। और जिसका परसेंटेज मतलब हम इस तरह से निकाल सकते हैं कि अगर 1 रीडिंग है, मिनिमम रीडिंग है, तो उसका मतलब 1%, और अगर मैक्सिमम रीडिंग 1023 है तो उसका मतलब 100%। तो इस तरह से न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हमें मिलती है। तो ओरिजिनल रीडिंग जो होता है एक नंबर होता है 1 से लेके 1023 के बीच में। तो ये ऑप्शन भी सही है। आगे क्या है, can be got using Arduino M K R one zero one zero board. तो डेफिनेटली हम लोग इस बोर्ड का इस्तेमाल करके आर्डिनो का जो M K R one zero one zero board है ना, उसके अंदर वाईफाई शील्ड अलग से नहीं लगाना पड़ता है, उसके अंदर इनबिल्ट ही वाईफाई होता है। तो स्टूडेंट्स, मैंने प्रैक्टिकल में जब मैंने कॉलेज में प्रैक्टिकल क्लासेस लिया था तो मैंने आपको बता रखा था कि ये जो सेंसर हम लोग बनाएंगे ना, सॉइल मॉइस्चर सेंसर, इसको आर्डिनो यूएनओ बोर्ड पे भी हम लोग उससे काम कर सकते हैं। आर्डिनो यूएनओ भी बोलते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, या आर्डिनो ऊनो भी बोलते हैं हम लोग। तो आर्डिनो यूएनओ बोर्ड में भी हम लोग काम कर सकते हैं, आर्डिनो नैनो बोर्ड पे भी इसको हम लोग लगा के काम कर सकते हैं। आपने देखा है कि हमने तीनों बोर्ड पे आ, सेंसर को, इस सॉइल मॉइस्चर सेंसर को इस्तेमाल करके हमने रीडिंग लिया है, और आर्डिनो एम के आर बोर्ड को उसी तरह हम लोग लेके, तो आपने देख रखा है ऑलरेडी कि हमने तीनों बोर्ड का इस्तेमाल करके रीडिंग को हमने लिया है। तो definitely Arduino M K R one zero one zero board को भी हम लोग लेके इससे काम चला सकते हैं और हमें रीडिंग मिलेगा। तो डेफिनेटली ये तीनों ऑप्शन सही दिख रहे हैं, यानी यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, तो हमारा इस क्वेश्चन का answer all of the above हो जाएगा। स्टूडेंट्स, अब आज के लास्ट क्वेश्चन हम लोग पहुंच जाते हैं। 25 क्वेश्चन का सेट आज हमने कवर करने का, आ, करने की कोशिश की थी। तो ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या है, a client in MQTT is not a. तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि एमक्यूटीटी, आ, एक ऐसा हम लोग कम्युनिकेशन, अ, प्रोटोकॉल हम लोग यूज़ करते हैं। तो एमक्यूटीटी का फुल फॉर्म क्या है, मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट। और डेफिनेटली एमक्यूटीटी से जिन मैसेज को हम लोग कन्वे करते हैं तो उसमें क्या होता है, एक इंटरमीडिएरी रहता है जो, जिसका हम लोग इसकी टर्मिनोलॉजी में नाम देते हैं ब्रोकर। और ब्रोकर के साथ बहुत सारे क्लाइंट रहते हैं, ठीक है, बहुत सारे क्लाइंट जुड़े रहते हैं और इन क्लाइंट के बीच में ये इंटरमीडिएरी है, एक कड़ी है, ठीक है, एक सर्वर है जो ब्रोकर है। अब होता क्या है कि एक क्लाइंट मैसेज क्रिएट करके भेज सकता है ब्रोकर तक और ब्रोकर से दूसरा क्लाइंट उस मैसेज को रिसीव कर सकता है, ठीक है। एमक्यूटीटी के टर्मिनोलॉजी में इस क्लाइंट ने जो मैसेज सेंड किया, हम लोग बोलते हैं कि इस क्लाइंट ने मैसेज को पब्लिश किया, ठीक है। इस क्लाइंट ने मैसेज को भेजा, हम लोग बोलते हैं कि इस क्लाइंट ने मैसेज को पब्लिश किया और उस मैसेज को अगर दूसरा क्लाइंट देख रहा है, रिसीव कर रहा है, तो हम लोग बोलते हैं कि इस क्लाइंट ने इस मैसेज को, इस मैसेज से जुड़े हुए इंफॉर्मेशन को लेने के लिए सब्सक्राइब किया, ठीक है। तो होता क्या है कि ये क्लाइंट उस वक्त डेटा को पब्लिश करा रहा है, यानी ये रोल प्ले कर रहा है पब्लिशर का, और ये क्लाइंट उस वक्त इस डेटा को रिसीव कर रहा है, सब्सक्राइब कर रहा है, तो यानी ये रोल प्ले कर रहा है सब्सक्राइबर का। अब होता क्या है कि पब्लिशर भी एक क्लाइंट है, सब्सक्राइबर भी एक क्लाइंट है। एक समय में एक ही क्लाइंट या अलग-अलग समय में एक ही क्लाइंट अलग-अलग रोल को प्ले कर सकता है। हो सकता है उस वक्त ये डेटा को भेज रहा हो, पब्लिश करा रहा हो, हो सकता है किसी और के भेजे हुए डेटा को वो रिसीव कर रहा हो, यानी वो सब्सक्राइब कर रहा हो। यानी ये क्लाइंट कभी पब्लिशर की तरह भी एक्ट कर सकता है, सब्सक्राइबर की तरह एक्ट कर सकता है। उसी तरह ये क्लाइंट एक डेटा को रिसीव कर रहा है, सब्सक्राइब कर रहा है, यानी ये सब्सक्राइबर की तरह एक्ट कर रहा है, लेकिन हो सकता है किसी और को ये डेटा भेज रहा हो, पब्लिश कर रहा हो, यानी पब्लिशर की तरह भी एक्ट कर रहा हो। और इन सब के बीच की कड़ी, इन सब के बीच का सर्वर, इन सब के बीच की इंटरमीडियरी है, जिसको इसकी टर्मिनोलॉजी में, एमक्यूटीटी की टर्मिनोलॉजी में, मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट की टर्मिनोलॉजी में हम लोग ब्रोकर का नाम देते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ देखिए, यहाँ भी आपको ध्यान में रखना है कि इस क्वेश्चन में भी आपको कंफ्यूज करने के लिए नेगेटिव को यूज किया गया है, यानी नॉट को यूज किया गया है। यानी a client in MQTT is not a, यानी एमक्यूटीटी में जो message queuing telemetry transport communication protocol है उसके अंदर क्लाइंट नहीं है। क्या नहीं है? तो आपने देखा अभी कि क्लाइंट, एक एक करके ऑप्शंस पे अगर हम लोग चलें तो आपने देखा अभी कि क्लाइंट जो है सब्सक्राइबर हो सकता है, क्लाइंट जो है पब्लिशर हो सकता है, ठीक है, क्लाइंट सब्सक्राइबर हो सकता है, क्लाइंट पब्लिशर हो सकता है, लेकिन क्लाइंट ब्रोकर नहीं हो सकता है। यानी ये ऑप्शन आपका सही है और डेफिनेटली जब वो सही होगा तो ये नॉन और ऑल वाला तो नहीं होगा, ठीक है। तो आपने देखा कि एमक्यूटीटी में यानी मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट की जो टर्मिनोलॉजी है और ये जो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, इसमें जो भी एक क्लाइंट है जो मैसेज भेजना चाहता है वो हो गया क्लाइंट हमारा, और वो मैसेज भेज रहा है यानी इसकी टर्मिनोलॉजी में वो मैसेज को पब्लिश कर रहा है, पब्लिश कर रहा है तो वो क्लाइंट पब्लिशर की तरह एक्ट कर रहा है। हो सकता है वही सेम क्लाइंट किसी और के पब्लिश किए हुए मैसेज को रिसीव कर रहा हो, सब्सक्राइब कर रहा हो, तो वो सब्सक्राइबर की तरह एक्ट कर रहा है। यानी एक ही क्लाइंट एक ही समय में या अलग-अलग समय में पब्लिशर और सब्सक्राइबर दोनों ही की तरह एक्ट कर सकता है। इसने जो इन्फॉर्मेशन को पब्लिश किया, दूसरा उस इन्फॉर्मेशन को रिसीव करेगा यानी सब्सक्राइब करेगा, तो वो उस वक्त सब्सक्राइबर की तरह एक्ट करेगा। और इन सब के बीच में जो सर्वर है जो इंटरमीडियरी है उसको हम लोग इसकी टर्मिनोलॉजी में ब्रोकर का नाम देते हैं, तो ये ब्रोकर है। तो डेफिनेटली ब्रोकर एक सर्वर है, इंटरमीडियरी है, ये क्लाइंट तो नहीं हो सकता है। क्लाइंट कौन से हो सकते हैं? तो क्लाइंट पब्लिशर हो सकता है, सब्सक्राइबर हो सकता है। और यहाँ क्या पूछा जा रहा है कि नहीं है, यानी एमक्यूटीटी की टर्मिनोलॉजी में क्लाइंट नहीं है। तो सब्सक्राइबर एक क्लाइंट है, पब्लिशर एक क्लाइंट है, लेकिन ब्रोकर क्लाइंट नहीं है। तो हमारा आंसर ये सही हो जाएगा, नन ऑफ the above नहीं होगा। तो इस तरह से करके हमने 25 अच्छे क्वेश्चंस को, ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को कवर किया। आगे इस तरह से अगले लेक्चर्स में कुछ और इस तरह से क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस के सेट्स को हम लोग कवर करेंगे। तो स्टूडेंट्स, होप ये लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you so much.